Hello friends, welcome back everyone, welcome to my channel. और आज मैं लेकर आया हूँ Satish Chandra की बुक से चैप्टर नंबर दूसरा, क्योंकि चैप्टर नंबर हम पहले ही देख चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, Satish Chandra की बुक नाम से एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, अगर किसी ने वो चैप्टर नहीं देखे हों तो जाके देख सकता है। हमने मुगल काल से स्टार्ट किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी सीरीज में हमने मुगल काल को कंप्लीट कर लिया था, जो बारह नंबर से लेकर इक्कीस नंबर तक चैप्टर में हमने कंप्लीट किया। उसके बाद हम एक से लेकर बारह तक देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसी काल में हमारा चैप्टर नंबर दूसरा है उत्तर भारत में दक्कन, और जो उत्तर भारत में जो तीन प्रमुख राज्य थे उनके बारे में हम देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से देखेंगे आठवीं सदी से दसवीं सदी तक उस टाइम हमारे देश में क्या चल रहा था। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं सातवीं शताब्दी। सातवीं सदी में हर्ष साम्राज्य के पतन के बाद। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ हर्ष साम्राज्य का पतन हो जाता है और इसके बाद हम देखेंगे आगे। ठीक है फ्रेंड्स, सातवीं सदी में सातवीं सदी में हर्ष साम्राज्य के पतन के बाद ईस्वी साढ़े सात सौ और एक हज़ार के बीच उत्तर भारत में दक्कन में जो जो बड़े बड़े राज्य उत्पन्न हुए। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि हर्ष साम्राज्य का पतन हो जाता है साढ़े हर्ष साम्राज्य का पतन सात सौ में हो जाता है, साढ़े सात सौ ईस्वी में, और एक हज़ार के बीच हमारे जो भारत और दक्कन में तीन बड़े बड़े राज्य उत्पन्न हुए थे वे थे। ठीक है फ्रेंड्स, उनमें से पहला था पाल साम्राज्य। ठीक है फ्रेंड्स, पाल साम्राज्य को देख रहे हैं। पाल साम्राज्य जो नौवीं सदी के मध्य तक पूर्वी भारत में छाया रहा। ठीक है फ्रेंड्स, पाल के बाद प्रतिहार साम्राज्य जो दसवीं सदी के मध्य तक पश्चिम और पश्चिम भारत और गंगा की ऊपरी वादी पर राज करता रहा। लास्ट है राष्ट्रकूट राज्य जो दक्कन पर राज करता रहा। ठीक है फ्रेंड्स, तथा विभिन्न कालों में उत्तर और दक्षिण भारत में के इलाकों को नियंत्रित करता रहा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही हम देखेंगे राष्ट्रकूट राज, प्रतिहार राज और पाल राज। ठीक है फ्रेंड्स, इस चैप्टर का इन्हीं तीनों को देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इन तीनों में राष्ट्रकूट राज सबसे लंबा चला। ठीक है फ्रेंड्स, और अपने काल में का सबसे शक्तिशाली साम्राज्य ही नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, जो इन तीनों राज्यों में जो राष्ट्रकूट राज था ये सबसे लंबा था और ये सबसे शक्तिशाली था। ठीक है फ्रेंड्स, शक्तिशाली साम्राज्य ही नहीं बल्कि यथार्थ और सांस्कृतिक मामलों में उत्तर और दक्षिण भारत के बीच पुल का काम किया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब दिखाई दे रहा होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखेंगे उत्तर भारत में संघर्ष का वर्चस्व। ठीक है फ्रेंड्स, कि संघर्ष की स्थिति कैसे उत्पन्न हुई। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं हर्ष की मृत्यु के बाद। हर्ष की मृत्यु के बाद कश्मीर के राजा ललितादित्य ने, ठीक है फ्रेंड, ये देख रहे हैं हम उत्तर भारत में वर्चस्व का संघर्ष। हर्ष की मृत्यु के बाद कश्मीर के राजा ललितादित्य ने कुछ समय तक पंजाब को अपने नियंत्रण में रखा। ठीक है फ्रेंड्स, पंजाब पर इसका नियंत्रण हो जाता है। आगे देखते हैं, पंजाब में नियंत्रण के बाद उसका उसका नियंत्रण कन्नौज पर भी रहा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं ललिता द्वितीय ने बंगाल अर्थात गोंड, ये फ्रेंड्स याद रखना, कई बार क्वेश्चन पूछा जाएगा बंगाल का पुराना नाम क्या था, तो वो गोंड था। ठीक है फ्रेंड्स, ललिता द्वितीय ने ललिता द्वितीय ने बंगाल अर्थात गोंड पर भी हमला किया और उसके शासक को मार डाला। पर पर पाल और पर, पाल और गुर्जर प्रतिहार वंशों के उदय के साथ ही उसकी शक्ति समाप्त हो गई। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने देख लिया। अब हम देखते हैं इस चैप्टर में जो मेन जो आज हमें पढ़ना है वो है ये पाल राज, प्रतिहार राज और राष्ट्रकूट। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ से कई बार क्वेश्चन बने हैं। तो चलिए फिर फ्रेंड्स, इन चैप्टर में चैप्टर में ना समझाने लायक कुछ भी नहीं है, सिंपल भाषा में, बिल्कुल एकदम बढ़िया भाषा में लिखा हुआ, शुद्ध हिंदी में। जहाँ को समझाने लायक होगा मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए पहली लाइन से ही क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। पाल साम्राज्य देखेंगे। पाल साम्राज्य की स्थापना साढ़े सात सौ में गोपाल ने की। ठीक है फ्रेंड्स, कई बार ये क्वेश्चन बना कि पाल वंश का स्थापना किसने की थी, तो वो गोपाल ने की थी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। अब इस गोपाल के बारे में देखते हैं। गोपाल ने अपना नियंत्रण बंगाल का गोपाल ने अपने नियंत्रण में बंगाल का एकीकरण किया और मगध बिहार तक को अपने अधीन ले आया। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब बंगाल में उस टाइम जो भी तबाही वगैरह ऊपर मचा रखी थी इसने, ललिता द्वितीय ने। ठीक है फ्रेंड्स, गोपाल ने अपने नियंत्रण में बंगाल को किया और मगध बिहार को अपने अधीन ले आया, मतलब अपने राज्य में बिहार को भी मिला लिया। ठीक है फ्रेंड्स, सात सौ सत्तर ईस्वी में गोपाल का पुत्र धर्मपाल, ठीक है फ्रेंड्स, सात सौ सत्तर ईस्वी में गोपाल का पुत्र धर्मपाल राजा बना, जिसने आठ सौ दस ईस्वी तक शासन किया और शासन किया। कन्नौज और उत्तर भारत पर नियंत्रण के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों में मतलब संघर्ष ही चलता रहता हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि उस टाइम जो उत्तर भारत का जो मेन केंद्र माना जाता था ना, वो ये कन्नौज था। ठीक है फ्रेंड्स, और जो ये गंगा वगैरह के इलाके थे ना, ये सब कन्नौज के उसके ही अंडर ही थे, क्योंकि कन्नौज मेन गढ़ था और जो गंगा वगैरह के जो मैदान ये सबसे उपजाऊ माने जाते थे। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस कन्नौज पर नियंत्रण करने के लिए इन तीनों में युद्ध चलता रहता था। ठीक है फ्रेंड्स, ये लिखा है ना, कन्नौज और उत्तर भारत पर नियंत्रण के लिए पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष उसके शासनकाल का मुख्य तत्व था। ठीक है फ्रेंड्स, प्रतिहार राजा गोंड, गोंड ये बंगाल का पुराना नाम है फ्रेंड्स, याद रखना, गोंड पर चढ़ाया, मतलब इस ये प्रतिहार राजा था ना, ये बंगाल पर हमला करने के लिए आया, लेकिन इससे पहले ये कुछ करता ना, देखते आगे चढ़ आया, इसके पहले ही प्रतिहार राजा प्रतिहार राजा को राष्ट्रकूट राजा ध्रुव ने हरा दिया। ठीक है फ्रेंड्स, राष्ट्रकूट राजा था ध्रुव, तो इसने इसको प्रतिहार को हरा दिया जो ये बंगाल पे आया था आक्रमण करने के लिए। इसके कारण धर्मपाल इसके कारण धर्मपाल के लिए मैदान खाली हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, इसके कारण धर्मपाल के लिए मैदान खाली हो गया और उसने कन्नौज पर कब्जा कर लिया और एक शानदार दरबार लगाया, जिसमें पूर्वी राजस्थान आदि।
के आदि के अधीनस्थ शासकों ने भाग लिया। ठीक है फ्रेंड्स, इसने कन्नौज पर अधिकार कर लिया और दरबार लगाया, जिसमें दरबार में पंजाब और पूर्वी राजस्थान के शासक आए हुए थे। ठीक है फ्रेंड्स, धर्मपाल का शासन भारत के उत्तर पश्चिमी सीमा की आखिरी हद तक फैला हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, और संभवतः मालवा और बरार भी इसमें शामिल थे। ठीक है फ्रेंड, मैंने पहले ही कहा है कि इसमें समझाने लायक जहाँ होगा मैं समझाऊंगा, बिल्कुल शुद्ध हिंदी भाषा में अच्छी तरह लिखा हुआ है, आप सिर्फ देखते जाओ और सुनते जाओ कहानी की तरह। ठीक है फ्रेंड्स, धर्मपाल का विजय काल सात सौ नब्बे से आठ सौ के बीच माना जा सकता है, लेकिन धर्मपाल उत्तर भारत में अपनी सत्ता को स्थायी नहीं बना सका। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि ये स्थायी इसलिए नहीं बना सकता था क्योंकि नागभट्ट द्वितीय ने नागभट्ट द्वितीय के काल में प्रतिहारों की शक्ति का पुनरुत्थान हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, जो ये गुर्जर प्रतिहार थे ना, इनमें एक नागभट्ट आ गया द्वितीय, तो इसने अपनी सेना को एकत्रित किया, मतलब उनमें जोश भरा, शक्ति का पुनरुत्थान किया, धर्मपाल को पीछ धर्मपाल को पीछे धर्मपाल पीछे हटा और मुंगेर में के पास उसे हरा भी दिया गया। ठीक है फ्रेंड्स, धर्मपाल पीछे हटा और मुंगेर के पास हरा दिया गया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं तो देखते हैं आगे। धर्मपाल का बेटा देवपाल आठ सौ दस में गद्दी पर बैठा। ठीक है फ्रेंड्स, देवपाल का बे धर्मपाल का बेटा देव देवपाल का आठ सौ दस में गद्दी पर बैठा और उसने चालीस वर्षों तक शासन किया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। ठीक है, शासन किया उसने अपना नियंत्रण प्रयाग ज्योतिषपुर, इस नाम को भी याद रखना फ्रेंड्स, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया कि असम का पुराना नाम क्या था, तो ये प्रयाग ज्योतिषपुर था, लेकिन कई बार ऑप्शन में ये नहीं दे देता है कि इससे भी पहले एक पुराना नाम था कामरूप असम का। तो ठीक है फ्रेंड, दोनों याद रखेंगे, कामरूप और ज्योतिषपुर ये असम के पुराने नाम है। ठीक है फ्रेंड, उसने अपना नियंत्रण असम और उड़ीसा के कुछ भागों पर भी स्थापित किया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। इस तरह आठवीं सदी के मध्य से लेकर नौवीं सदी सदी के मध्य तक सौ वर्षों तक लगभग पूर्वी भारत पर पाल राजाओं का वर्चस्व रहा। उनकी शक्ति की गवाही सुलेमान नामक एक अरब सौदागर ने दी है। ठीक है फ्रेंड्स, इस नाम को भी याद रखेंगे, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये बनाया है कि पाल राजाओं में कौन सा यात्री आया था, तो सुलेमान था। और कई बार ये क्वेश्चन ऐसे बना कि ये सुलेमान किस देश का था, तो ये अरब एक अरब का था। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे, अरब यात्री ने दी है जो नौवीं शताब्दी में, जो नौवीं सदी के मध्य में भारत में आया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखना ये सुलेमान क्या बताता है। वह वह पाल राजाओं को रोहिमा या धर्मा, वह पाल राजाओं को रोहिमा या धर्मा धर्मपाल का संपेक्ष कहता है। ठीक है फ्रेंड्स, सुलेमान यानी कि ये सुलेमान ही बता रहा है। इसके अनुसार पाल राजा का अपने पड़ोसी प्रतिहारों और राष्ट्रकूटों के बीच युद्ध चलता रहता था। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे, पर उनकी सेना उनके विरोधियों की सेना से बहुत अधिक थी। ये था सुलेमान की वर्डिंग थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं आगे।
आगे देखते हैं चीनी वृत्तांत तिब्बती, ठीक है फ्रेंड्स, तिब्बती वृत्तांत सत्रहवीं शताब्दी में लिखे गए। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये देखते हैं तिब्बती वृत्तांत में क्या लिखा है। तिब्बती वृत्तांत जो सत्रहवीं शताब्दी में लिखे गए के अनुसार, ये इनके लिखा है, लेकिन इसका हमें लास्ट वर्ड लेना के के। इनके अनुसार पाल शासक बौद्ध ज्ञान विज्ञान और धर्म के महान संरक्षक थे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं नालंदा नालंदा विश्वविद्यालय को धर्मपाल ने पुनरुत्थान किया। ठीक है फ्रेंड्स, नालंदा विश्वविद्यालय का धर्मपाल ने पुनरुत्थान किया। उसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की भी स्थापना की। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए दिखाई दे रहा होगा, उसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को भी स्थापित किया। आगे चलते हैं। यूं तो पाल शासक बौद्ध मत के संरक्षक थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये बौद्ध को बौद्ध मत थे, बौद्ध वगैरह को मानते होंगे, बौद्ध धर्म को। यूं तो पाल शासक बौद्ध मत के संरक्षक थे, पर उन्होंने शैव और वैष्णव को भी अपना संरक्षण दिया। ठीक है फ्रेंड्स, इनके काल में बौद्ध, शैव और वैष्णव को भी इन्होंने संरक्षण दिया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं आगे। अब देखते हैं शैलेंद्र शासक, ये हम पीछे चैप्टर में पढ़ा है हमने, फर्स्ट चैप्टर में शैलेंद्र शासक के बारे में। शैलेंद्र शासक जो बौद्ध जो बौद्ध थे तथा मलाया, जावा और सुमात्रा और उनके पड़ोसी द्वीपों पर राज करते थे। ठीक है फ्रेंड, उन्होंने पालों के दरबार में अनेक राजदूत भेजे थे। ठीक है फ्रेंड, इस शैलेंद्र के बारे में ऊपर पढ़ चुके हैं। अब आगे चलते हैं प्रतिहार। अब जो सेकंड राजवंश था प्रतिहार, उनको देखते हैं। प्रतिहार लंबे समय तक लंबे समय तक कन्नौज पर शासन करने वाले प्रतिहारों को गुर्जर प्रतिहार भी कहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। प्रतिहारों ने मध्य और पूर्वी राजस्थान में अनेक रजवाड़े स्थापित किए। मलाया, गुजरात पर नियंत्रण के लिए राष्ट्रकूटों से भी टकराते रहे और बाद में कन्नौज के लिए भी। ठीक है, जिसका मतलब गंगा की ऊपरी वादी पर नियंत्रण पाना था। प्रतिहारों ने प्रतिहारों की राजधानी पहले भनीमाल में थी, जिन्हें नागप्रथम उन्हें नागभट प्रथम के काल में प्रमुखता मिली थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनकी राजधानी याद रखेंगे, इनकी राजधानी थी भनीमाल में। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। प्रतिहार प्रतिहार राजाओं ने गंगा की ऊपरी वादी और मलावा पर मालवा पर नियंत्रण फैलाने के आरंभिक प्रयासों में राष्ट्रकूट राजा ध्रुव और गोपाल तृतीय ने नाकाम कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, जो इनका प्रतिहार राजा था ना, इसने नियंत्रण पाना चाहा होगा गंगा की ऊपरी वादी पर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये राष्ट्रकूट राजा ध्रुव था ना जो ये, और इनके बीच में लड़ाई हुई होगी तो गोपाल गोपाल तृतीय ने नाकाम कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, इनके पूरी प्लानिंग ध्वस्त कर दी होगी उस टाइम। राष्ट्रकूटों ने सात सौ नब्बे सात सौ नब्बे ईस्वी में और फिर आठ सौ छः सात में प्रतिहारों को हराया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। प्रतिहारों का साम्राज्य वास्तविक प्रतिहारों का वास्तविक संस्थापक और इस वंश का महानतम शासक भोज था। ठीक है फ्रेंड्स, नाम सुना होगा आपने, राजा भोज। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ लिखा है भोज, भोज ने, ये उसने लिखा है बट हमें इसका ने नहीं लेना, लास्ट वर्ड। भोज ने प्रतिहार साम्राज्य को पुनर्निर्माण किया तथा 836 ईस्वी के आसपास कन्नौज को वापस जीत लिया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं, वापस जीत लिया। भोज ने पूरब में पांव फैलाने की कोशिश की। ठीक है फ्रेंड्स, भोज ने पूरब में पांव फैलाने की कोशिश की पर पर राजा देवपाल ने उसे हराकर आगे बढ़ने से रोक दिया। ठीक है फ्रेंड्स, पूर्व में मतलब ये पूर्व में भी राज्य स्थापित करना चाहता हुआ, लेकिन राजा देवपाल ने उसे हराकर रोक दिया। ठीक है फ्रेंड्स, फिर वह मध्य फिर वह मध्य भारत दक्कन और फिर वह मध्य भारत और दक्कन और गुजरात की ओर मुड़ा। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये गुजरात की तरफ चलता है। इससे राष्ट्रकूटों के साथ प्रतिहारों के संघर्ष के बाद, इससे राष्ट्रकूटों के साथ प्रतिहारों के संघर्ष के बाद फिर बाद भोज मालवा। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये मालवा की तरफ चलता है। ठीक है फ्रेंड्स, मालवा और गुजरात के कुछ भागों पर अपना वर्चस्व बनाए रखने में सफल रहा। ठीक है फ्रेंड्स, एक शिलालेख के अनुसार उसका राज्य सतलुज नदी नदी के पश्चिमी तट तक फैला हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। फैला हुआ था। अरब यात्री से हमें अरब यात्री से हमें पता चलता है कि प्रतिहार शासकों के पास एक सर्वोत्तम घुड़सेना थी। ठीक है फ्रेंड, दिखाई दे रहा होगा, सर्वोत्तम घुड़सेना थी। ठीक है फ्रेंड्स, देवपाल के मरने के बाद और पाल साम्राज्य के कमजोर पड़ने के बाद भोज ने पूर्व में भी अपना साम्राज्य फैलाया। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि जब तक ये जिंदा वगैरह थे ना देवपाल वगैरह, तो तब तक तो ये उधर जा ही नहीं पाता था, हरा देते थे इसको। लेकिन देवपाल के मरने के बाद पाल साम्राज्य कमजोर पड़ गया और उसके बाद पूर्व में भी इसने अपना साम्राज्य फैलाया। ठीक है फ्रेंड्स, कथाओं में भोज का नाम मशहूर है। ठीक है फ्रेंड्स, प्रसिद्ध है। आगे देखते हैं, भोज विष्णु भक्त था। भोज विष्णु भक्त था और उसने आदि वराह की उपाधि धारण की थी। कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया कि राजा भोज ने कौन सी उपाधि धारण की थी, तो आदि वरागी। ठीक है फ्रेंड्स, आदि वरागी उपाधि ग्रहण की जो उसके कुछ सिक्कों पर भी अंकित मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। उज्जैन के राजा, उज्जैन पर राज करने वाले भोज परमार से उसे भिन्न दिखाने के लिए उसे कभी-कभी मिहिर भोज भी कहा जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे।
उस टाइम कोई शासक होगा उज्जैन का, वो, वो भोज परमार था उसका नाम, बट उससे इस उससे इसने अपने आप को अलग दिखाने के लिए ना कभी कभी इसे भो मिहिर भोज भी कह देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे चलते हैं। भोज की मृत्यु के बाद संभवतः आठ सौ पचपन, भोज की मृत्यु संभवतः आठ सौ पचपन के आसपास हुई। उसका पुत्र महेंद्र प्रथम उसका उत्तराधिकारी बना। नौ सौ आठ और नौ सौ ईस्वी तक राज करने वाले महेंद्र ने भोज के साम्राज्य को कायम रखा और उसे मगध और बंगाल तक फैलाया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। बंगाल तक फैलाया। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक हो गया था। और देखिए नीचे इस तरह इस तरह प्रतिहार आरंभिक नौवीं सदी से लेकर दसवीं सदी के मध्य तक सौ वर्षों से अधिक काल तक वो उत्तरी भारत में राज करते रहे। बगदाद के यात्री अल मसूदी जो नौ सौ पंद्रह और सोलह ईस्वी में गुजरात गुजरात आया था। ठीक फ्रेंड्स, ये लिखा है उसने उसने प्रतिहार शासकों की, की भारी शक्ति और प्रतिष्ठा का ये प्रतिष्ठा तथा उनके साम्राज्य की एक विशालता का वर्णन किया है। ठीक फ्रेंड्स, अब देखना ये क्या कहता है। वह गुर्जर प्रतिहार राज्य के को अल अलजुर्ज, ठीक फ्रेंड्स, वह गुर्जर प्रतिहार राज्य को अलजुर्ज यानी गुजरात का भ्रष्ट रूप तथा राजा को बौर, ठीक है फ्रेंड, वह राजा को बौर यानी भोज की उपाधि आदि वराह का भ्रष्ट उच्चारण, ठीक है फ्रेंड्स, कहता था। ये ये बोल रहा है जो क्या कहते हैं, ये बगदाद का निवासी यात्री आया था ना, इसने कहा है कि जो जो प्रतिहार साम्राज्य थे ना, ये अलजुर्ज यानी गुजरात का भ्रष्ट रूप, और जो यहाँ का राजा था ना जिसने बौर आदि वराह की उपाधि धारण की थी, ये था जो राजा को बौर भोज की उपाधि आदि वराह का भ्रष्ट रूप कहता था। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं आगे, समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, प्रतिहारों ने ज्ञान विज्ञान और साहित्य को संरक्षण दिया। ठीक है फ्रेंड्स, जो प्रतिहार राजा थे इन्होंने ज्ञान विज्ञान को संरक्षण दिया। महान संस्कृत कवि नाटककार राजशेखर भोज के पोते महिपाल के दरबार में थे। प्रतिहारों ने कन्नौज को भी अनेक सुंदर भवनों और मंदिरों से सजा कर रखा। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। नौ सौ पंद्रह से नौ सौ अठारहवीं के बीच राष्ट्रकूट राजा इंद्र द्वितीय ने फिर कन्नौज पर आक्रमण किया और नगर को तबाह करके रख दिया। आगे नीचे देखते हैं, नौ सौ तिरसठ के आसपास एक और राष्ट्रकूट राजा कृष्ण द्वितीय ने उत्तर भारत पर आक्रमण करके प्रतिहार राजा को हराया। इसके बाद ही प्रतिहार साम्राज्य तेजी से विघटन की ओर बढ़ने लगा या हो गया। ठीक फ्रेंड्स, अब देखते हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट है, राष्ट्रकूट। इसकी पहली लाइन से ही क्वेश्चन ये बनता कि राष्ट्रकूट राजा का संस्थापक कौन था? राष्ट्रकूट राज्य का तो दंती दुर्ग था। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। एक ठीक है फ्रेंड्स, राष्ट्रकूट राज्य का संस्थापक दंती दुर्ग था। कई बार इसने कई बार क्वेश्चन बनाया, पता नहीं कितनी बार। ठीक है फ्रेंड्स, इसने आधुनिक सोलापुर के पास मान मान्यखेट या मलखेट को अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है फ्रेंड्स, कई बार इनकी राजधानी पूछ ली जाती है। ऊपर की पहली लाइन से ही पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन बना और दूसरी लाइन से भी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे, दोनों लाइनें बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। आगे चलते हैं। राष्ट्रकूट साम्राज्य राष्ट्रकूट साम्राज्य गंगा की वादी तक, राष्ट्रकूट साम्राज्य का गंगा की वादी तक प्रसार नहीं हो पाया था, पर उन्हें लूट में भारी दौलत और राष्ट्रकूटों की प्रसिद्धि बढ़ी। ठीक है फ्रेंड, इन्होंने मतलब गंगा तक अपना राज्य नहीं स्थापित कर पाया था, पर इन्होंने लूट मार की और भारी दौलत इनके हाथ लगी और राष्ट्रकूटों को प्रसिद्धि मिली। राष्ट्रकूट बेंगी, बेंगी यानी कि आधुनिक आंध्र प्रदेश में स्थित। ठीक है फ्रेंड, राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट रा क्या कहते हैं रा राष्ट्रकूट के बेंगी पूर्वी चालुक्यों के खिलाफ तथा दक्षिण में कांची पल्लवों और मदुरैयों और पांडवों के खिलाफ बराबर युद्ध होते रहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, नीचे देखते हैं। राष्ट्रकूट राजा ने राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट राजाओं में गोविंद तृतीय और अमोघवर्ष संभवतः महान शासक थे। ठीक है फ्रेंड्स, महान थे। कन्नौज पर नागभट्ट के खिलाफ एक सफल अभियान और मालवा पर अधिकार कर लेने के बाद गोविंद तृतीय दक्षिण की ओर मुड़ा। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जब ये दक्षिण की तरफ चलता है ना, तो दक्षिण में केरल, ठीक है फ्रेंड्स, केरल पांडे, केरल पांडे और चोल, चोल राजाओं को भयभीत कर दिया। ठीक है फ्रेंड, जब ये दक्षिण की ओर चलता है तो दक्षिण में केरल में ये पांडे होते हैं और चोल राजाओं को इसने भयभीत कर दिया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। अमोघवर्ष ने लगभग चौंसठ वर्षों तक राज्य किया। ठीक फ्रेंड्स, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, अमोघवर्ष ने चौंसठ वर्षों तक राज्य किया। उसका स्वभाव उसका स्वभाव ऐसा था कि वह युद्ध पर धर्म और साहित्य को वरीयता देता था। ठीक है फ्रेंड्स, इधर हमारे लिए अब कुछ है नहीं, इधर तो भारत का नक्शा बना हुआ है, देख लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज। ठीक फ्रेंड्स, यहाँ तक हो गया था वही युद्ध, युद्ध में धर्म और साहित्य को वरीयता देता था। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि वह स्वयं एक लेखक था और कन्नड़ में महाकाव्य की पहली पुस्तक लिखने का श्रेय उसी को दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये कई बार क्वेश्चन बना कि कन्नड़ की जो महाकाव्य की पहली पुस्तक है ना, किसने लिखी, तो ये अमोघवर्ष ने लिखी थी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। अमोघवर्ष के काल में अमोघवर्ष के काल में अनेक विद्रोह हुए। अमोघवर्ष के काल में अनेक विद्रोह हुए। ठीक है फ्रेंड्स, उसकी मृत्यु के बाद उसकी मृत्यु के बाद साम्राज्य का पुनर्स्था पुनर्स्थापना उसके पोते इंद्र तृतीय ने की। ठीक है फ्रेंड्स, नौ सौ पंद्रह में महिपाल की पराजय और कन्नौज की लूट के बाद इंद्र तृतीय ने अपना समय अपने समय का सबसे शक्तिशाली राजा बन बैठा। ठीक है फ्रेंड्स, सिंपल लिखा हुआ है, इसमें समझाने लायक कुछ है नहीं। आगे चलते हैं। कृष्ण द्वितीय कृष्ण तृतीय प्रतिभाशाली शासकों की एक श्रृंखला का अंतिम था। ठीक फ्रेंड्स, तो मतलब ये बढ़िया बढ़िया शासक थे ना, इनमें ये अंतिम था। ये लिखा है ना, कृष्ण तृतीय प्रतिभाशाली शासकों की श्रृंखला में अंतिम था। आगे चलते हैं, कृष्ण तृतीय ने चोल राजा परमटक प्रथम को हराया। ठीक है फ्रेंड्स, जो कृष्ण तृतीय था ना, उसने चोल राजा था परमटक प्रथम को हराया और चोल साम्राज्य के उत्तरी भाग पर अधिकार कर लिया। फिर वह रामेश्वर की तरफ बढ़ा, जहां उसने एक विजय स्तंभ और एक मंदिर बनवाया। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। उसकी मृत्यु के बाद उसके अनेक उसकी मृत्यु के बाद उसके सभी विरोधी और उसके उत्तराधिकार के खिलाफ एकजुट होकर, ये होकर लिखा हुआ है फ्रेंड्स पेंसिल से, होकर रा, राष्ट्रकूट राजधानी मलखेड़ को उन्नीस सौ बहत्तर में लूटा और जला दिया। इस तरह राष्ट्रकूट साम्राज्य का अंत हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखते हैं इन्होंने कुछ क्या करवाया था। धार्मिक दृष्टि धार्मिक दृष्टिकोण से राष्ट्रकूट राजा सहिष्णु थे। ठीक है फ्रेंड्स, धार्मिक दृष्टि से राष्ट्रकूट राजा सहिष्णु थे। वे केवल वैष्णव और वे केवल शैव और वैष्णव को ही नहीं बल्कि जैन मत को भी संरक्षण देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखेंगे। इससे पहले जो हमने देखा है वो मतलब जैन को नहीं देते थे, वो बौद्ध धर्म को संरक्षण देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, गुर्जर प्रतिहारों की बात हो रही है। एलोरा में चट्टान काटकर बनाया गया सुप्रसिद्ध शिव शिव मंदिर राष्ट्रकूट राजा प्रथम कृष्ण प्रथम द्वारा नौवीं सदी में बनवाया गया था। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि जो एलोरा में शिव मंदिर बनवाया गया किसने बनवाया था? कृष्ण प्रथम ने बनवाया था नौवीं सदी में। ठीक है फ्रेंड्स, बनवाया था। अमोघ वर्ष जैन था। ठीक है फ्रेंड्स, अमोघ वर्ष जैन था, लेकिन वह दूसरे धर्मों को भी संरक्षण देता था। राष्ट्रकूट ने मुस्लिम व्यापारियों को अपने राज्य में बसने और इस्लाम का प्रचार करने की अनुमति दे रखी थी। ठीक है फ्रेंड्स, इन्होंने मतलब इस्लाम को, मुस्लिम व्यापारियों को भी अपने राज्य में बसाया और इस्लाम का प्रचार करने की अनुमति दी। ठीक है फ्रेंड, उनके उनके अनेक तटीय नगरों में उनके अनेक तटीय नगरों में बड़ी बड़ी मस्जिदें होती थी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं महान अपभ्रंश कवि स्वयंभू। आपने हिंदी पढ़ी, हिंदी साहित्य के कोई बच्चे होंगे तो उनका उनको पता होगा ये स्वयंभू कौन था। बहुत ही बढ़िया कवि थे, महान अपभ्रंश कवि स्वयंभू और उनका पुत्र संभवतः राष्ट्रकूट के दरबार से ही संबंधित थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे देखेंगे राजनीतिक विचार और संगठन। ठीक है फ्रेंड, इन राजाओं की प्रशासन की व्यवस्था उत्तर में गुप्त सम गुप्त साम्राज्य और हर्ष राज्य और दक्कन में चालुक्यों के आचार विचार पर आधारित थी। ठीक फ्रेंड्स, इन तीनों राज्यों की बात हो रही है। अब इनकी राजनीतिक और विचार व्यवस्था देखेंगे क्या क्या इन्होंने किया था। ठीक फ्रेंड्स, यहाँ तक हो गया था। सभी मामलों पर केंद्रित आचार विचार पर आधारित थी। शासक पहले की तरह ही सभी केंद्रों सभी मामलों का केंद्र था। मतलब जो भी सत्ता वगैरह थी ना, सत्ता में जो भी शक्ति थी वो केंद्र के पास थी, यानी कि जो शासक था उसके पास। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। दरबार दरबार राजनीतिक मामलों और न्याय ही का ही नहीं बल्कि सांस्कृतिक जीवन का भी केंद्र था। ठीक है फ्रेंड्स, दरबार में मतलब कोई मामले पर बहस और न्याय वगैरह ही नहीं, मतलब सांस्कृतिक जीवन पर भी, जीवन का भी उसने केंद्र बना रखा था। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। अरब लेखक के अनुसार राष्ट्रकूट साम्राज्य में स्त्रियों को चेहरे पर, जो अरब लेखक है ना, ये बता रहा है कि राष्ट्रकूट राज्य में ना स्त्रियां अपने चेहरे को ढकती नहीं थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये लिखा हुआ है यहाँ, ढकती नहीं थी। I hope अब दिखाई दे रहा होगा आपको। ठीक फ्रेंड्स, दिख दिखाई दे रहा होगा, ढकती नहीं थी। ठीक फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। राजाओं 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 और उनके मित्रों के बीच प्राय युद्ध होते रहते थे। राजाओं और उनके दुश्मन वगैरह जो भी होंगे, मातहतों के बीच युद्ध होते रहते होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, राजा अक्सर कर, देखिए, राजा अक्सर राजा अक्सर राजाधिराज परम भट्ट भट्टारकर आदि जैसी भारी भरकम उपाधियां धारण करते थे। ठीक है फ्रेंड्स, उपाधियां धारण करते थे और चक्रवर्ती अर्थात सभी भारतीय शासकों में सर्वोच्च होने का दावा करते थे। ठीक फ्रेंड्स, मतलब कोई उपाधि धारण कर ली कि बस मैं ही हूँ, मैं सबसे महान हूँ, ये वो, तो वही बताया गया है। ठीक फ्रेंड्स, आगे एक नोट मैंने लिखा है, जो मेधातिथि है ना, ये लेखक थे बहुत ही अच्छे। मेधातिथि नामक एक समकालीन लेखक का विचार था कि अपने अपने को चारों ओर हथियार से बचाने के लिए शस्त्र धारण करना हर व्यक्ति का अधिकार था। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब इतनी मारकाट हुई थी इन तीनों राज्यों में। मतलब इसने कहा है कि जो अपने को चारों ओर से हथियारों से बचाने के लिए शस्त्र धारण करना हर व्यक्ति का अधिकार था। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। बैकग्राउंड में थोड़ी नॉइस हो सकती है। अक्सर ज्येष्ठ पुत्र, अक्सर मतलब ज्येष्ठ माने बड़ा, अक्सर ज्येष्ठ पुत्र को ही उत्तराधिकारी, अक्सर अक्सर ज्येष्ठ पुत्र ही उत्तराधिकार उत्तराधिकारी होता था, किंतु ऐसे अनेक उदाहरण मिले हैं जिसमें ज्येष्ठ पुत्र को अपने छोटे भाइयों से युद्ध करना पड़ा और कभी-कभी वे पराजित भी हुए। उदाहरण के लिए राष्ट्रकूट राजा ध्रुव और गोविंद तृतीय ने अपने बड़े भाइयों को, को सत्ताच्युत किया। ठीक फ्रेंड, मतलब पद से हटा दिया। युद्ध वगैरह करने पड़े होंगे, युद्ध वगैरह जीत भी गए या कभी-कभी हार भी जाते थे। मतलब सारा कुछ होता था ना वो सिंहासन को पाने के लिए। ठीक फ्रेंड्स, गद्दी को हथियाने के लिए, समझ गए होंगे। आगे चलते हैं।
आगे देखते हैं राजकुमारियों राजकुमारियों को भी सिंहासन के पद पर नियुक्त किया जाता था। ठीक फ्रेंड, राजकुमारियों को सिंहासन के पद पर नियुक्त किया जाता था। राष्ट्रकूट राजकुमारी चंद्रा बल्लभी ने, जो अमोघ वर्ष की प्रथम की बहन थी, कुछ समय कुछ समय तक रायचूड़ के दबाव में शासन चलाया। ठीक है फ्रेंड्स, राजा को सलाह देने के लिए कई प्रकार के मंत्री होते थे। मंत्रियों का चुनाव वो अपने परिवार के लोगों में से ही करता हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। लगभग हर राज्य लगभग हर राज्य में एक पत्राचार संबंधित मंत्री होता था जो विदेश मंत्री की तरह कार्य करता था। ठीक है फ्रेंड, लगभग हर राज्य में एक ऐसा मंत्री होता होगा, जैसे देखा नहीं होगा, जैसे फ़िल्मों में आपने देखा होगा कि कई एक राज्य दूसरे राज्य से राजा से मिलने के लिए वो चिट्ठी भेजते थे, वो पर्चा सा होता था, वो कपड़े पे लिखा हुआ, वो पढ़ के सुनाता था एक व्यक्ति, वो उसी की बात हो रही है। ठीक है फ्रेंड्स, ये लिखा है ना, हर राज्य में एक पत्राचार संबंधित मंत्री होता था जो विदेश मंत्री की तरह कार्य करता था। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा एक राजस्व मंत्री, कोषाध्यक्ष, सेनापति, मुख्य न्यायाधीश और पुरोहित भी होते थे। अब चलते हैं आगे। पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट राजाओं के पास विशाल सुसंगठित पैदल घुड़सवार सेनाएँ थी और बड़ी संख्या में जंगी हाथी थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब इनकी सेना के बारे में बताया जा रहा है कि विशाल सुसंगठित पैदल सेना, घुड़सवार सेना और जंगी हाथी होते थे। ठीक, हाथियों की सबसे बड़ी संख्या पाल पाल राजाओं के पास थी। ठीक है फ्रेंड्स, हाथी सबसे ज़्यादा पाल राजाओं के पास थे। राष्ट्रकूट और प्रतिहार राजा दोनों ही समुद्र के रास्ते अरब और पश्चिम एशिया तक तथा स्थल के रास्ते खुरासान, पूर्वी फारस और मध्य एशिया में बड़ी संख्या में घोड़े का आयात करते थे। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि उस टाइम रथ वगैरह तो थे नहीं, घोड़ों से ही युद्ध वगैरह लड़ाइयाँ होती थी। घोड़े उस टाइम मतलब आज के समय ये मान लो कि जैसे आज के समय ओडी वगैरह है ना, तो उस टाइम घोड़े ही ओडी के बराबर दौड़ते थे, घोड़ों से ही लड़ाइयाँ होती थी। ठीक है फ्रेंड्स, युद्ध में रथों का हवाला नहीं मिलता क्योंकि प्रचलन समाप्त हो चुका था। ठीक है फ्रेंड्स, घोड़े क्या कहते हैं युद्धों, ठीक है फ्रेंड्स, रथों रथों का कोई युद्ध युद्ध में रथों का कोई हवाला नहीं मिलता क्योंकि उनका प्रचलन समाप्त हो चुका था। कुछ राजा खासकर राष्ट्रकूटों के पास बड़ी संख्या में किले थे। ठीक है फ्रेंड, देख दिखाई दे रहा होगा राष्ट्रकूट राजा थे ना, इनके पास सबसे ज़्यादा किले वगैरह होंगे उस टाइम। आगे देखते हैं सरदारों के क्षेत्र। सरदारों के क्षेत्र जहाँ तक अंदरूनी मामलों का सवाल है स्वायत्त होते थे। ठीक फ्रेंड, सरदार वगैरह जो भी थे उनके अंदरूनी क्षेत्र वगैरह मामलों की वो खुद ही देखभाल करते थे। ठीक फ्रेंड, खुद ही अपने मैटर सुलझाते थे। ठीक फ्रेंड, जो ये सरदार थे ये राजा के प्रति निष्ठा रखते थे। ठीक फ्रेंड, अब ये राजा को निर्धारित कर या नजराना देते थे। ठीक फ्रेंड, ये सरदार थे ना, ये अपने राजा के प्रति वफादार थे, ईमानदार थे और खुद ही अब ये राजा को निर्धारित कर और नजराना देते थे। ठीक फ्रेंड, अरे यार इस सब्जी वाला और ठीक फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। पाल और प्रतिहार साम्राज्य को प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष प्रशासित क्षेत्र, भुक्ति, प्रांत, मंडल और विशेषकर विषय जिले में विभाजित थे। ठीक है फ्रेंड, इन पाल और प्रतिहार राजाओं की ये साम्राज्य की ये बता रहा है कि जो इनके जो क्षेत्र वगैरह थे ना, ये कई बार यूपीपीसीएस में कई बार क्वेश्चन बनाया है कि भुक्ति को क्या कहते थे, तो भुक्ति को प्रांत कहते देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, और मंडल को जिला कहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनके ये क्षेत्र बता रहे हैं कि जो भुक्ति था इसमें प्रांत आते थे और मंडल में मंडल को जिला कहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, प्रांत का देखो, प्रांत का अधिपति उपरिक, याद रखना ये मोस्ट इम्पोर्टेंट टर्म है जो अब इस पैरे में है। प्रांत का जो अधिपति थे ना, जो प्रांत में देखभाल करता था उसे अधिपति, प्रांत का अधिपति उपरिक और जनपद का अधिपति विषयपति कहलाता था। ठीक फ्रेंड्स, याद रखना ये यूपीएस पीसीएस में क्वेश्चन बन सकता है। अभी तक तो यही पूछा गया कि भुक्ति क्या होता था, तो भुक्ति प्रांतों को कहते थे और मंडल को, और ये मंडल है ना, इस मंडल में जिला आते थे। ठीक फ्रेंड्स, जो प्रांत का अधिपति यानी कि जो करता धरता था वो उपरिक था और जनपद जनपद अधिपति क्या कहते हैं, ये विषयपति कहलाता था। ठीक फ्रेंड्स, उपरिक, अब ये उपरिक देखो क्या कार्य करता था। उपरिक से भू राजस्व जमा करने और सेना की सहायता से कानून व्यवस्था बनाए रखने की आशा की जाती थी। विषयपति से यही कार्य अपने क्षेत्र में करने की अपेक्षा की जाती थी। ठीक फ्रेंड, इस काल में छोटे सरदारों की संख्या बढ़ी जिनको सामंत या भोगपति कहा जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे, इस पैरे में बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन थी ये, ये टर्म्स याद रखेंगे आप। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखते हैं राष्ट्रकूट राजा, इनके काल में क्या था। राष्ट्रकूट साम्राज्य, अब देखते हैं राष्ट्रकूट साम्राज्य में क्या था। राष्ट्रकूट साम्राज्य में प्रत्यक्ष प्रशासित क्षेत्र, मतलब इनके जो क्षेत्र थे उनके बारे में देख रहे हैं। राष्ट्र राष्ट्र प्रांतों, विषय और भुक्ति में विभाजित किया जाता था। ठीक फ्रेंड्स, और राष्ट्र का मुखिया ऊपर तो ऊपर तो ये था ना उपरिक, इनके जो जो क्या कहते हैं प्रतिहार और पाल शासकों में, लेकिन जो राष्ट्रकूट शासक थे इसमें राष्ट्र का मुख्य राष्ट्र का मुख्य राष्ट्रपति कहलाता था। मतलब इनमें जो ऊपरी का पद था उसे राष्ट्रपति कहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखो यहाँ लिखा है ना प्रांत का अधिपति ऊपरिक। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनका जो प्रांत का वो था ना, जो मुखिया करता धरता वो राष्ट्रपति कहलाता था और उसका कारोबार वही था जो पाल और प्रतिहार साम्राज्यों में ऊपरी का था। ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए होंगे। विषय आज के जिलों के समान था। ठीक है फ्रेंड्स, उनके काल में भी जो विषय था वो जो मंडल थे ना वो विषय कहलाते थे, जिला था। ठीक है फ्रेंड्स, जिले के समान था और भुक्ति इस इसमें सबसे छोटी इकाई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन पूछा गया है।
कि प्रतिहार की राष्ट्रकूट राजाओं में सबसे छोटी इकाई क्या थी, तो वो भुक्ति थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब एक यहाँ नोट लिखा हुआ है मैंने। ठीक है फ्रेंड्स, पाल और प्रतिहार साम्राज्य के विषय में सबसे छोटी इकाई पतल थी। ठीक है फ्रेंड्स, इसके जो राष्ट्रकूट राजा थे इनमें सबसे छोटी इकाई थी भुक्ति, लेकिन जो ये पाल और प्रतिहार साम्राज्य थे ना, इनमें सबसे छोटी इकाई थी पटल। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं आगे। इन क्षेत्रीय विभा इन क्षेत्रीय विभाजनों में नीचे गांव होता था। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे नीचे गांव होता था। ठीक है फ्रेंड्स, ठीक फ्रेंड, गांव होता था, गांव प्रशासन की बुनियादी इकाई था। ठीक है फ्रेंड, गांव प्रशासन की बुनियादी इकाई था। गांव का प्रशासन गांव के मुखिया और लेखाकार द्वारा चलाया जाता था। ठीक है फ्रेंड, जैसे कि आज भी होता है, सरपंच को ही गांव में मुखिया कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मुखिया को अपने काम में मुखिया को अपने काम में गांव के बुजुर्गों से सहायता मिलती थी, जिनको ग्राम महाजन या मैतर कहते थे। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे आज भी आपने देखा होगा कई जगह पंचायत होती है तो गांव के जो बड़े बुजुर्ग आके बैठ जाते हैं, तो वही बताया गया है यहाँ। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। नगरों और नगरों और आसपास के क्षेत्रों में कानून व्यवस्था का कायम रखने के लिए कोस्टवाल या कोतवाल की जिम्मेदारी होती थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये आज भी होता है, जैसे देखा नहीं है नगरों में जो कोतवाल की जो पुलिस स्टेशन वगैरह होते हैं, कई जगह उन्हें कोतवाली या कोतवाल कहते हैं। I hope समझ गए होंगे आप। आगे चलते हैं। दक्कन दक्कन में नांड गबुंड या देश ग्रामकूट कहलाने वाले पुश्तैनी राज्यसभा अधिकारियों का उदय इसी काल की प्रमुख विशेषता थी। जो दक्कन वगैरह का क्षेत्र है ना, उनमें जो ये राज्यसभा अधिकारियों का उदय इसी काल की प्रमुख विशेषता थी और उनको दक्कन में नांड या गबुंड कह देते थे। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे चलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस काल में लास्ट पेज है इस चैप्टर का। ठीक है फ्रेंड, इस काल में धर्मशास्त्र के महान प्रमुख प्रमुख प्रतिपादक थे। ठीक है फ्रेंड्स, देखना इस काल में धर्मशास्त्र के महान प्रमुख प्रतिपादक मेघातिथि, जो अभी पीछे पढ़ाया है ना, ये बहुत ही अच्छे कवि थे मेघातिथि, जिनका कहना था कि राजा की सत्ता का स्रोत धर्मशास्त्र और जिनमें वेद भी शामिल, धर्मशास्त्र जिसमें वेद भी शामिल थे और अर्थशास्त्र दोनों थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये बता रहे हैं कि जो राजा, इनका कहना था कि सत, राजा की सत्ता का मुख्य मुख्य स्रोत धर्मशास्त्र जिनमें वेद भी आते थे और धर्मशास्त्र दोनों शामिल थे। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope आपने वीडियो एंजॉय की होगी। ये हमारा दूसरा चैप्टर था, इसके बाद तीसरा चैप्टर भी मैंने पढ़ लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, और एक बात और बता दूं, थोड़े दिन बाद दो चार दिन और एडजस्ट कर लो, जो ये बैकग्राउंड में नॉइज़ वगैरह होती है ना, कभी कोई सब्जी वाला आ जाता है, कभी दूध वाला, कभी कोई कभी कोई। ठीक है फ्रेंड्स, ये दो चार दिन के बाद कुछ नहीं होगा ऐसा, क्योंकि मैं एक बढ़िया हाई क्वालिटी का माइक लाने वाला हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, जिससे मतलब भारी एक्सटेंशन, भारी नॉइज़ वगैरह ना आए वीडियो में। ठीक है फ्रेंड्स।
ठीक है फ्रेंड्स, तो दो चार दिन और आप एडजस्ट कर लीजिए, उसके बाद सब कुछ ठीक कर दूंगा मैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने नया नया चैनल खोला है तो आप कहोगे ये तो कोई नई बात नहीं है, बट नया नया चैनल खोला है, लेकिन इसके लिए जो इक्विपमेंट इकट्ठे करने पड़ते हैं ना, पहले उनको ऑर्डर करना पड़ता है। वो ऐसा तो है नहीं कि हर किसी दुकान पे मिल जाए, अवेलेबल हो जाए अच्छी अच्छा आसानी से। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑर्डर करना पड़ता है, तो ऑर्डर में भी वो पाँच सात दिन में तो लेके आता है। तो कभी कभार ऐसा डिफेक्टिव ला देता है तो पाँच सात दिन में फिर उसे रिटर्न की वो डालो तब वो लेने आता है, फिर पाँच सात दिन और लगते हैं। तो यही होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप दो चार दिन और एडजस्ट कर लीजिए। एकदम बढ़िया क्वालिटी का माइक मंगाया है मैंने, ऑर्डर किया है। ठीक है फ्रेंड्स, जिससे कोई आपको बाहरी आवाज़, बाहरी नॉइज़ वगैरह वीडियो में नहीं आएगी फिर। तो अगले चैप्टर की बात करते हैं। अगले चैप्टर में हम मैं दिखा देता हूँ आपको, ये पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर तीसरा है चोल काल। ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने लगभग पढ़ ही लिया है, बहुत ही अच्छा चैप्टर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope you enjoy the video and bye bye. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना। ठीक है फ्रेंड्स, और लेकिन आज शाम तक ये तीसरा चैप्टर भी अपलोड हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope you understand very well and I I hope you don't mind. So enjoy the video and preparation good as well as every day. ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope आप सपोर्ट करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आप अपनी प्रिपरेशन को डे डे बाय डे बेहतर बनाएंगे और देखते रहेंगे, जुड़े रहिए चौहान सर के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक चैप्टर नंबर थ्री पर। ठीक है फ्रेंड्स, ये आज शाम तक अपलोड कर दूंगा मैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में बहुत ही जल्दी।